नमश्कार दोस्तों आरोगे मंत्र में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मैं हूँ नीर्जा दोस्तों आजकल अलग-अलग तरह की अलर्जी सुनने में आती है किसी को वीट से अलर्जी है किसी को दूद से तो किसी को डस्ट या धूप से और ऐसा भी सुनने में आया है कि अगर आपको ये एक बार एलर्जी लग जाए तो लाइफ लॉंग आपको उस चीज से बचना पड़ता है क्या आयूरवेद भी ऐसा कहता है? आज इसे विशे पर चर्चा करते हैं उसके बारे में क्या कहता है? लेकिन उससे पहले मैं दर्शको को बता दूँ हमारा नमबर एक ऐसा नमबर, एक ऐसी हेल्प लाइन जिसका घर बैठे आप फायदा उठा सकते हैं आपको डाइल करना है 01294040404 आप बात्चीत करिए जीवा के डॉक्टर से और पाईए अपनी समस्या का आयूरवेदिक निदान ची डॉक्टर साब, तो क्या आयूरवेद में भी अलग लग तरहें कि ऐलर्जी का वर्णन है? आपने सही कहा कि बहुत कॉमन प्रॉब्लम आजकल हो गई है जिसको देखो आते हैं हमारे पास पेशेंट में कभी क्या हुआ कै जी अलर्जी तो मैं उनसे पूछता हूँ वह या अलर्जी मतलब क्या? तो कैजी पता नहीं डॉक्टर ने बताया कि अलर्जी हो गई है तो सबसे पहले मैं आपसे बार-बार आपको प्रेरित करता हूँ आपसे निवेदन भी करता हूँ कोई भी शब्द आप सुनें आपको डॉक्टर से पता चले कहीं से पता चले कि आपको फ़ला चीज हो गई है तो सबसे पहले यह जानने की कोशिश करिए कि वह चीज हुई क्यों आपको अब अलर्जी का मतलब क्या होता है जब हमारे शरीर के किसी भी अंग में कुछ एक विशेश रियक्शन होता है क्या होता है कि कोई अलर्जन अलर्जी कब होगी जब अलर्जन यानि कोई बहारी तत्व जैसे के पॉलूशन है डस्ट है या कोई भोजन है वो हमारे किसी शर तो इसको कहते हैं तो इसमें दो चीज हमें देखनी है पहला चीज है और दूसरा है क्यों होती है अलर्जी सभी को तो नहीं होती है एक घर में तीन बच्चे हैं तीनों ही जो है उस पर्टिकुलर ठंडी चीज को खा रहें एक को छींके शुरू हो जाती है दो को नहीं होती इसका मतलग उसे एक बच्चे में इंटरनल कोई न कोई प्रॉब्लम है जिसको हम कहते हैं आयरवेद में उसका ओज शक्ति उसकी इम्मुनिटी पावर कमजोर है आयरवेद में इस ओज शक्ति के बारे में हम और बात करेंगे हमारे पहले कॉलर हमसे जुड़ चुके हैं यह पहले उनसे बात करते हैं नमसकार जी अ अपना नाम बताईए जी मैं रजिनी बोल रही हूं जी कहां से बोल रहे हैं रजिनी जी पूँछी अपना प्रशन में बताते हैं कि एकड़ मज़ा आ जाता है नहीं अच्छी बात है कि हमारा प्रयास यही है कि आम आदमी की भाशा में जो है वो रोगों को समझाया जाए उनके कारणों को समझाया जाए और अगर आपको समझ आ रहा है तो हमें खुशी होती है कि हमारा जो एम है हमारा जो ग कि इसे पूरी बात सुनी जाती है और फिर दवाईयें बताई जाती है कि एक तब हाक आ जाता है पैसों का चलो बहुत-बहुत धन्यवाद आपके फीडबेक का हमें खुशी हुई आप बताईए क्या प्रशन है आपका डॉक्टर साब बड़ा हो रहा है जैसे अभी सोला साल का हो गया है एक तो हाइट नहीं थोड़ी कम बढ़ रही है और एक आग्रता नहीं है जैसे पढ़ने में आलस्य भी बोल दीजिए कि तुबह जल्दी नहीं उतना या एक नमल साते हुए उतना जी देखिए बहुत अच्छा प्रशन आपने पूछा है बच्चे इस में सुबह उठने का टाइम उठकर के सुबह थोड़ा सा पानी पीना है सौच इत्यादी करने के बाद तेल की मालिश करें थोड़ी एक्सरसाइज करें तो इससे क्या होता है कि शरीर के टॉक्षिंस बाहर निकलते रहते हैं और बोडी में हमारा खून का सर्कुलेशन अच्छ ज़सों उसमें डाल सकते हैं अख्रोट भी अच्छा काम करता है और ज्यादा चाहिसे है थो हमारे जीवा में कई प्रोडॉक्त से ने करता है मैमोरी का टेबलेट से बरामी तेबलेट से के यहारे चाहिए जो बच्चों को लेनी चाहिए क्योंकि दिमाग का काम उनका है प और साथ में जब आप हमारे डॉक्टर से बात करें जैसे आपने पहले भी किया है तो उनको बोलिए कि हाइट के लिए भी कोई टेबलेट साथ में हो दे जिससे के थोड़ा सा धातू उसके पुष्ट होंगे बिल्कुल आपका बच्चा स्वस्थ हो जाएगा कोई ऐसी चाने के लिए थांक्स लॉट जी डॉक्टर साब तो हम बात कर रहे थे और ओज के बारे में तो जिन लोगों की ओज शक्ति कमजोर होती है जिसको के हम आज की भाशा में रोग प्रतिरोधक शक्ति भी कह देते हैं क्योंकि हमारे ओज जो है बड़ा सा एक शब्द है और उ चाहिए उनको पाचन शक्ति की है चाहिए तवच़ा उनकी शैख उनकी आंखे सेंसिटिव है तो जहां-जहां पर वह कमजोर होगी ओज की या इम्मेनिकी वहीं पर जो है जब भी उनको प्रटिकॉलर एलर्जीन उनको एक्स्पोज करेगा वहां एक रियक्शन हो जाता है और reaction में अनेक प्रकार के लक्षन होते हैं लक्षनों के बारे में भी आपसे विस्तार से बात्चित करेंगे और हम आपसे भी जाना चाहेंगे कि क्या ये एलर्जी बाइबर्थ होती है या क्या होती है लेकिन वक्त आ गया है एक ब्रेक का दोस्तों आप कहीं मच जाएगा हम देख रहे हैं आरोग्य मंत्र और बात कर रहे हैं आज एलर्जी के बारे में वीविल मीट यू आफ्टर इस शॉर्ट ब्रेक